भाजपा के नेता ने बिहार सरकार के मंत्री को कहा कि गीदड़ भभकी किसको दे रहे हैं, अगर हिम्मत है तो गठबंधन तोड़ दें और नीतीश कुमार को सरकार से हटा दें। हम तमाम उन किस्सों कहानियों पर बात करूंगा, बिहार में चल रही सियासत की उठापटक की और उत्तर प्रदेश से क्या यहां पर कनेक्शन बन रहा है, चाहे वह Mukesh Sahani हो या फिर बीजेपी हो, जदयू हो या फिर चिराग पासवान हो। तो हम इन तमाम मुद्दों पर बात करेंगे चंद मिनट में। उससे पहले बता देते हैं कि आप देख रहे हैं Jhakas Bharat और मेरा नाम हुआ रविकांत। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा और फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा ताकि आप तक खबरें जाते रहे। अब मैं आता हूं बिहार की सियासत की उठापटक की खबरों पर। यहां पर बात यह है कि Mukesh Sahani जो बीआईपी पार्टी के अध्यक्ष हैं और बिहार विधानसभा चुनाव में चार सीटें जीते थे, उनका खुलेआम कहना था कि बीजेपी अगर चाहे तो फिर इस एनडीए के गठबंधन से, यानी कि नीतीश कुमार के समर्थन वाले गठबंधन से जदयू और बीजेपी के, वह चाहे तो वह बाहर चले जाए, हम नीतीश कुमार को समर्थन दे रहे हैं। Mukesh Sahani ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं? तो ये बातें उत्तर प्रदेश चुनाव से जुड़ी हुई है। वह उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने वाले थे बिहार, उत्तर प्रदेश विधानसभा का। उसके बाद फिर ये चाहते थे कि हमें वहां पर एनडीए में जिस प्रकार से बीजेपी ने हमें सीटें दी उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश में भी हमें सीटें दे। तो अब Mukesh Sahani को वहां पर ऐसा होता हुआ नहीं दिखा। तो उसके बाद फिर उनका कहना था कि हम इतने इतने सीटों पर लड़ेंगे, अस्सी सौ, तमाम बातें हो रही थी। जीतन राम मांझी की भी बातें हो रही थी, वहीं चिराग पासवान की भी पार्टी ने तो कह दिया कि हम चार सौ तीन सीटों पर लड़ेंगे, भले ही उसका परिणाम कुछ भी हो। जदयू और जदयू का कहना है कि हमारा बातचीत बीजेपी से चल रहा है और हम बातचीत करने का लगातार प्रयास कर रहे हैं, तो हमें गठबंधन में कुछ सीटें मिलेगी। तो ये तो उत्तर प्रदेश चुनाव का कनेक्शन है ही। बिहार में सियासत उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर कहीं ना कहीं यहां पर खींचतान चल रही है कि बीजेपी जो बड़े घटक दल हैं वह हमें अपने अंदर में लेकर के कुछ सीटें दे। इसको लेकर तमाम पार्टियां बीजेपी से नाराज हैं। उसी में Mukesh Sahani भी नाराज हैं। कहा यह भी जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव का साथ मिल चुका है बीआईपी के अध्यक्ष को, यानी कि Mukesh Sahani को। लालू प्रसाद यादव से उनकी डील तय हो चुकी है, ऐसी बातें हैं। आरजेडी के प्रवक्ता आरजेडी के प्रवक्ता जाकर मिलते हुए देर रात नजर आते हैं Mukesh Sahani से। जब वह मृत्युंजय तिवारी बाहर निकल रहे थे तो मीडिया कर्मी ने घेर लिया और वह सवालों के जवाब देते हुए बचते हुए नजर आए। मगर तमाम बातें ये समझ में आ गई। मृत्युंजय तिवारी का कहना था कि ये जो मुलाकात थी ये एक खिलाड़ी के उनको सुविधा प्रदान करने के लिए थी कि वह भी निषाद समाज से आते हैं तो आप उनका मदद करिए और भी तमाम वगैरह वगैरह बातें। मगर जो बातें समझ में आई कि आरजेडी प्रवक्ता देर रात क्यों मिलने गए Mukesh Sahani से, तो कई दौर की बातें हो रही है आरजेडी से और और तेजस्वी को छोटा भाई बता चुके हैं Mukesh Sahani. साथ ही लालू प्रसाद यादव का फॉलोअर्स भी बता चुके हैं और राजनीति का एक बड़े नेता के तौर पर तो लालू प्रसाद हैं ही, तो उनका कहना था कि हम लालू प्रसाद यादव का फॉलोअर हैं और तेजस्वी छोटे भाई की तरह है। तो यानी कि पूरी समीकरण किस ओर बन रही है यह समझा जा सकता है। साथ ही जीतन राम मांझी जिस आवेग और आवेग में बोल आवेश में बोला करते थे, अभी उनकी थोड़ी नम्रता चल रही है, विनम्रता अभी कोई ऐसी टिप्पणी नहीं आ रही है। ब्राह्मण और ब्राह्मणवाद को लेकर वह एक अलग सवाल और जवाबों में फंस चुके थे, जो अब कह सकते हैं कि वह 10-15 दिन चलने के बाद अब शांत हुआ है। मगर Mukesh Sahani Mukesh Sahani पूरे रुख पे सीधे तौर पर बीजेपी के कई नेताओं और मंत्रियों पर हमला थे, चाहे वह samrath chaudhary का जिस प्रकार से बयान आता है, niraj kumar bablu का बयान आता है। samrath chaudhary ने तो यहाँ तक कह दिया कि जब हम घटक दल में हैं तो फिर आपकी ये और भी एक बातें हैं कि Mukesh Sahani की एमएलसी की जो कार्यकाल है वह छह सालों के लिए नहीं था, बीजेपी ने अपने कोटे से दिया था, मगर वह दो साल दो साल के अं, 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 अंदर की थी। तो अब चंद महीने में डेढ़ दो साल का वो बात थी, मगर अब चंद महीने में एमएलसी का वो सीटें भी उनका समाप्त होने वाला है। तो क्या बिहार सरकार में कब तक मंत्री रहेंगे या नीतीश कुमार के फैसले पर है? और वो जिस प्रकार से Mukesh Sahani नीतीश कुमार के तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं, और साथ ही यह भी कहना था कि बिहार में सरकार हमारे समर्थन के दम पर बनी है। और niraj kumar bablu ने तो कह दिया कि आप किसको धमकी दे रहे हैं सरकार से बाहर जाने के लिए और किसको धमकी दे रहे हैं गठबंधन तोड़ने के लिए, हिम्मत है तो तोड़ कर दिखाइए, गीदड़ भभकी किसको दे रहे हैं। यह कहना था बीजेपी के नेता और niraj kumar bablu जो बिहार सरकार में मंत्री हैं उनका कहना था। उसके साथ ही samrath chaudhary का भी जो बयान आता है वह लगातार लगातार कह सकते हैं कि वीआईपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पर सीधे तौर पर उनको चुनौती देते हुए नजर आते हैं और लगातार Mukesh Sahani इन तमाम बातों को जवाब दे रहे हैं कि हमारी आस्था नीतीश कुमार में है, नीतीश कुमार की सरकार हमारी सहमति और हमारी समर्थन से चल रही है, जबकि उनके पास चार सीटें हैं और बीजेपी के पास चौहत्तर सीटें हैं। ये अंतर काफी बड़ा है। Mukesh Sahani का बयान कितना भारी में लिया जा रहा है या उसे किस प्रकार हल्का में लिया जा रहा है, यह लोग भी समझ रहे हैं और यह राजनीति विश्लेषण करने वाले भी लोग अंदाजा लगा पा रहे हैं कि Mukesh Sahani जिनको ग्यारह सीटें दी थी बीजेपी ने, चार सीटें जीती, उसमें कहा यह जा रहा है कि तीन बीजेपी के ही कैंडिडेट थे जो जीते। अब वहीं जीतन राम मांझी की भी चार सीटें, मगर वो आठ सीटें पर लड़े थे। मगर ये Mukesh Sahani अपनी भी सीटें गंवा चुके थे, तो बीजेपी ने एमएलसी का द्वार खोल दिया। और ये भी बातें पहले भी तय थी चुनाव के पहले बिहार विधानसभा के कि एक एमएलसी की सीटें मिलेगी वीआईपी के Mukesh Sahani को। तो कहीं ना कहीं ये वोट बैंक की सारे समीकरण हैं। साथ ही निषाद पार्टी से बीजेपी का उत्तर प्रदेश में गठबंधन हो चुका है, तो फिर वह यह भी सोचती होगी कि हम एक और गठबंधन इस तरह की क्यों करें, और जिस Mukesh Sahani बिहार तक में ही सीमित है तो फिर उत्तर प्रदेश में इनको फिर एंट्री देंगे, तो ये फिर जिस प्रकार से बिहार में बिहार के सरकार में परेशानी कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश में भी एक परेशानी कर सकते हैं। ये तमाम बातें हैं। और साथ ही तेजस्वी यादव को जिस प्रकार से बिहार विधानसभा में उनके मंच से छोड़कर उठकर चले गए थे, तो ये बातें भी समझ में आती है कि Mukesh Sahani की क्या पॉलिटिकल स्ट्रेटजी रही है या क्या पॉलिटिकल स्टाइल रही है, और आज वह तेजस्वी की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये तमाम बातें हैं बिहार की राजनीति की सियासी समीकरण की, जो लगातार खींचतान में काफी बढ़ते और घटते रहती है। ये तमाम खबरें थी Mukesh Sahani से जुड़ी हुई कि उनको देर रात मृत्युंजय तिवारी की मुलाकात ने कई सब सवाल छोड़ गए हैं। और साथ ही Mukesh Sahani का कहना था कि भविष्य में हमारा गठबंधन भी होता हुआ नजर आएगा। और मगर ये बातें क्या उन्हें पता चल गई कि अब एमएलसी हमें आगे बीजेपी नहीं बनाने वाली है, या बीजेपी भी कुछ सोच समझकर ही एक शॉर्ट टर्म के लिए एमएलसी बनाई थी? ये तमाम सवाल हैं ऐसे कयासों के जो अलग अलग ढंग से लगाए जा रहे हैं और अलग अलग ढंग से उठाए जा रहे हैं। साथ ही Mukesh Sahani बिहार सरकार में मंत्री हैं, मत्स्य पालन विभाग देख रहे हैं। तो ये तमाम बातें हैं बिहार से जुड़ी हुई सियासी समीकरण की, और भी हम लाते रहेंगे। उत्तर प्रदेश चुनाव पर भी लाएंगे कि किस प्रकार अपर्णा यादव बीजेपी ज्वाइन करती हैं और वहां पर भी बवाल मचा हुआ है उत्तर प्रदेश में, खास करके तमाम खबरें भी सुनाऊंगा। अभी के लिए इतना ही कहूंगा, आप देखते रहिए Jhakas Bharat. मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।